हेलो दोस्तों, आज कैलेंडर की दूसरी क्लास लेकर आया हूँ। पहली क्लास में आपको दिनों, महीनों और शताब्दी के कोड बताए गए थे। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखिए, कैलेंडर में दो प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं। पहले प्रकार के क्वेश्चन उस कल के वीडियो में बता दिया गया था। देखिए, फिर से बता देंगे। दो प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन इस तरह बनता है कि कोई भी आपको डेट दे दी जाएगी, उसका दिन पूछा जाएगा। जैसे कि दे दिया जाएगा कि आठ अप्रैल उन्नीस सौ अंठानवे को कौन सा दिन था, उन्नीस सौ अंठानवे को कौन सा दिन था। फर्स्ट टाइप का क्वेश्चन है, इस टाइप के आते हैं, बता दिया गया था, फिर से बता रहे हैं कौन सा दिन था, दिन था। तो अब कैसे निकालेंगे? सबसे पहले जो डेट दी है, डेट दी है जो, उसको उसी तरह लिख दीजिए, डेट को डेट की तरह लिख दीजिए। जो डेट दी है उसको उसी तरह लिख दीजिए। आठ अप्रैल है तो आठ को कर दीजिए। और अप्रैल का कोड आपको कल बताया गया था, अप्रैल का कोड कितना होता है? अप्रैल का कोड होता है जीरो, तो प्लस जीरो प्लस। अब अब आ जाइए शताब्दी के कोड में, शताब्दी उन्नीस सौ अंठानवे, तो उन्नीस सौ का कोड कितना बताया गया था? उन्नीस सौ का कोड भी कितना था? जीरो प्लस। अब बचा अंठानवे, अंठानवे को उसी तरह लिख दीजिए। अब अंठानवे में लीप ईयर भी देखने हैं, तो ये कैसे क्लियर करेंगे कितने लीप ईयर हैं इसमें? तो अंठानवे में चार का भाग दे के, लीप ईयर चार का भाग दे के निकालते हैं ना, तो अंठानवे चार का भाग दे दीजिए, चार दूनी के आठ, वन एट, चार चौको सोलह। तो इसमें कितने लीप ईयर होगा? जो भागफल होते हुए क्या होता है? लीप ईयर होता है। इसमें कितने लीप ईयर हो गए? सोलह, ओ चौबीस, सॉरी चौबीस लीप ईयर हो गए। अब इसमें क्या करते हैं, सात का भाग दे देंगे, सात का भाग दे दीजिए, या तो आप पूरा एक साथ जोड़ के भाग दे सकते हैं साथ में, या अलग अलग दे दीजिए, तो अलग अलग दे देते हैं, टाइम बचेगा आपका। सात करने सात, एक शेषफल बचा, और सात तीन इक्कीस, तीन शेषफल बचा। अब इसमें भाग दे दीजिए अंठानवे में, सात का भाग दे दीजिए अलग से, कितने बचेगा? सात भागे अंठानवे, सात इक्यानवे सात दो आठ सचोक अट्ठाईस, अट्ठाईस। ये तो पूरा पूरा चला जाए, पूरा पूरा चला गया, जीरो से फल बचा, जीरो से फल बचा इधर। तो क्या क्या बचा? थ्री प्लस वन, कितना बचा? चार, चार बचा। ये शेष फल लिखने हैं इधर, थ्री प्लस वन, चार बचा। चार किसका कोड होता है, किस दिन का कोड होता है? चार, चार होता है बुधवार का। ठीक है, फर्स्ट टाइप में इस टाइप का आपका क्वेश्चन आएगा। ठीक है, अब सेकंड टाइप देख लीजिए किस टाइप के आएंगे क्वेश्चन। सेकंड टाइप में सेकंड टाइप में आपसे पूछा जाएगा, देखिए इस तरह दे दिया जाएगा आपको कि पंद्रह तीन उन्नीस सौ इकतालीस को गुरुवार है, गुरुवार है तो दस नौ उन्नीस सौ सैंतालीस को कौन सा दिन होगा, कौन सा दिन होगा। इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे दूसरे टाइप में। फर्स्ट टाइप को तो आपका क्लियर हो गया ना, आठ अप्रैल उन्नीस सौ अंठानवे को कौन सा दिन था, तो आपका क्लियर हो गया। अब दूसरे टाइप में इस तरह क्वेश्चन आएंगे, पंद्रह तीन उन्नीस सौ इकतालीस को गुरुवार है तो दस नौ उन्नीस सौ सैंतालीस को कौन सा दिन होगा। तो सबसे पहले हमको ये निकालना कि ये सही दिए है कि नहीं दिए। ये पंद्रह तीन उन्नीस सौ इकतालीस को पहले निकालेंगे कि गुरुवार सही है कि नहीं है, सबसे पहले निकालेंगे तो डेट को उसी तरह लिख देंगे, पंद्रह का पंद्रह प्लस तीसरा महीना, तीसरा महीना मार्च, मार्च का क्या कोड होता है चार, उसको लिख दीजिए। अब यदि उन्नीस सौ इकतालीस, उन्नीस सौ इकतालीस, उन्नीस सौ का कोड कितना होता है जीरो, जीरो लिख दीजिए। प्लस अब इकतालीस बचे तो इकतालीस का इकतालीस लिख दीजिए। अब इकतालीस में लीप ईयर कितने हैं, तो इकतालीस चार का भाग दे के लीप ईयर निकाल दीजिए, चार का भाग दीजिए इकतालीस में, चार धाम चालीस, तो दस लीप ईयर है इसमें, ठीक है। अब क्या कर दीजिए, सेवन का भाग दे दीजिए, निकाल दीजिए। इसमें एक शेषफल बचा, इसमें पैंतीस, छः शेषफल बचा, इसमें तीन शेषफल बचा, तो चार तीन सात, ये पूरा पूरा कट गया, छः एक सात, इसमें क्या आया जीरो शेषफल आया, जीरो शेषफल। जीरो किसका होता है, शनिवार का। किसका होता है, शनिवार का। लेकिन इस ये क्या दिए था इसमें, गुरुवार, मतलब दो घटा के दिए था, दो घटा के दिए था गुरुवार। ये ध्यान रखना कि दो घटा है इसमें गुरुवार। अब इसका भी निकाल लीजिए आपको दस नौ का, इसका भी निकालिए दस नौ। अब दस नौ का निकालिए, दस तारीख को दस ही लिख देंगे। नौवां साल कौन सा होता है, नौवां महीना सितंबर, सितंबर का कोड होता है सिक्स, लिख दीजिए। प्लस उन्नीस सौ का कोड कितना होता है जीरो, उसी तरह सैंतालीस का सैंतालीस, सैंतालीस में लीप ईयर कितने हैं, चार का भाग दे दीजिए, ग्यारह लीप ईयर आ जाएंगे। अब सेवन का इसमें भाग दे दीजिए, इसमें थ्री शेषफल आएगा और इसमें आएगा फोर, इसमें आएगा फाइव, ठीक है, चार तीन सात, ये कट जाएगा, कितना बचा? ग्यारह, ग्यारह बचा, ग्यारह भागे सात, तो कितना शेषफल आएगा इधर? चार, चार शेषफल आया, मतलब चार कौन सा दिन आया? बुधवार आया ना, बुधवार आया। लेकिन हमने शुरू में कितना घटाया था? दो घटाया था ना, तो इसमें भी हम दो घटाएंगे बुधवार में, चार में दो घटाएंगे तो कितना बचेगा? दो, ठीक है। बुधवार आया था ना, चार में दो घटाएंगे दो बचेगा, और दो किसका कोड होता है? सोमवार का। तो आंसर क्या आएगा? सोमवार, ठीक है। एक और क्वेश्चन देख लीजिए तो आपको समझ में आ जाएगा क्लियर। देखिए दूसरा क्वेश्चन आपको, जैसे सत्ताईस चार सत्रह सौ अड़तीस को रविवार था, रविवार है, तो सोलह ग्यारह सत्रह सौ पचास को कौन सा दिन होगा? कौन सा दिन होगा? दिन होगा, ठीक है। सबसे पहले ये देख लीजिए कि ये सही दिए है दिन कि नहीं दिए, ये जो दिए है ये सही है, रविवार आ रहा है इसका कि नहीं आ रहा, तो सबसे पहले निकाल लेंगे इसका। तो जो डेट दिए कितना दिए? सत्ताईस, तो सत्ताईस लिख दीजिए, डेट में कोई कुछ नहीं करना। अब ये चौथा महीना दिए, चौथा महीना किसका होता है? अप्रैल का। अप्रैल का कोड कितना होता है? जीरो। ये कोड पिछली क्लास में हो गया है, उसको वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, तो देख लीजिएगा। अब सत्रह सौ का कोड कितना होता है? शताब्दी का सत्रह सौ का होता है चार, ठीक है। अब अड़तीस साल बचा तो अड़तीस लिख दीजिए। अब अड़तीस में लीप ईयर कितने हैं? अड़तीस में लीप ईयर चार का भाग देंगे तो नौ लीप ईयर आएंगे, नौ, ठीक है। अब इसमें क्या करना है? सात का भाग दे देना है, सात का भाग देंगे, इसमें दे दीजिए तो दो से इस पर आया, इसमें सात मना पैंतीस, तीन से इस पर आ जाएगा इसमें, इसको कर दीजिए सात इक्कीस, छः से इस पर आ जाएगा इसमें, ठीक है। अब देखो इसमें कट जाएगा चार तीन सात, इधर हो जाएगा छः दो आठ, आठ बटा सात, मतलब इसमें भाग देंगे तो एक से इस फल आ जाएगा। एक किसका कोड होता है? रविवार का, रविवार का, मतलब ये सही दिए, ये सही दिए है रविवार का। अब इसका जितना आएगा वही आंसर हो जाएगा। अब सोलह ग्यारह का देख लीजिए, इसका निकाल लीजिए, इसमें कुछ घटाना बटाना तो है नहीं क्योंकि एक ही आंसर आया और रविवार दिए था। अगर सोमवार देता तो एक प्लस करते, लेकिन रविवार दिए तो कोई टेंशन नहीं। अब देखिए इसको तो सोलह ग्यारहवां महीने का कोड कितना होता है? ग्यारहवां महीने नवंबर होता है, नवंबर का कोड कितना होता है? चार। सत्रह सौ का कोड कितना होता है? चार। अब इसमें पचास दीजिए, पचास लिख दीजिए। इसमें पचास में लीप ईयर कितने होंगे? बारह। चार का भाग दे दीजिएगा, निकल आएगा। सात का भाग दे दीजिए। अब इसमें करेंगे, भाग देंगे तो इसमें बचेगा दो शेषफल, इसमें एक शेषफल बचेगा। अब देख लीजिए चार दो छः एक सात, ये कट जाएगा पूरा, और इसमें कितना शेषफल बचेगा? पाँच। ठीक है, पाँच प्लस चार कितना बचेगा? नौ बटा सात। इसमें कितना बचेगा? दो शेषफल। और दो किसका कोड होता है? दो किसका होता है? सोमवार का। यही आपका क्या हो जाएगा? आंसर। यही क्या हो जाएगा आपका आंसर। ठीक है, कैलेंडर में एक और टाइप का सवाल होता है, रिपीट कैलेंडर। क्या होता है? रिपीट कैलेंडर। रिपीट कैलेंडर ये कभी पूछ लेता है सवालों में, टाइप नंबर थ्री है, पूछ लेता है कि दो हज़ार चार का कैलेंडर पुनः कब लागू होगा, पुनः कब लागू होगा। अब ये रिपीट कैलेंडर एक ट्रिक होती है इसकी, देखिए ट्रिक नोट कर लीजिए। देखिए अगर लीप ईयर है, लीप ईयर है तो 28 साल बाद कैलेंडर रिपीट होगा, 28 साल बाद। अगर लीप ईयर से एक ज़्यादा है तो वो छः साल बाद रिपीट होगा, छः साल बाद कैलेंडर रिपीट होगा। अगर लीप ईयर से, लीप ईयर से दो या तीन साल ज़्यादा है तो वह कैलेंडर ग्यारह साल बाद रिपीट होगा, ग्यारह साल बाद रिपीट होगा। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन क्या है, 2004 का कैलेंडर पुनः कब लागू होगा। तो 2004 क्या है, लीप ईयर है ना, 2004 का कैलेंडर लीप ईयर है तो लीप ईयर में कितना जोड़ेंगे, 28 साल बाद, 28 साल बाद, तो 2004 में हम 28 जोड़ देंगे, 2004 में हम 28 जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा? 2032। तो 2004 के कैलेंडर की तरह 2032 का कैलेंडर होगा, वो रिपीट कैलेंडर होगा। 2004 की तरह बिल्कुल 2032 का कैलेंडर होगा, सेम कैलेंडर होगा। अब जैसे दूसरा क्वेश्चन आ गया, 2015 का कैलेंडर कैलेंडर पुनः कब लागू होगा? पुनः कब लागू होगा? लागू होगा मतलब 2015 की तरीके कौन सा कैलेंडर आएगा? ठीक है, तो 2015 क्या है? 2015 के पहले कौन सा लीप ईयर पड़ता है? 2012, मतलब तीन साल बाद। तो लीप ईयर के दो या तीन साल बाद तो कितना जोड़ेंगे हम? 11 साल बाद। मतलब 2000 लीप ईयर के अगर दो या तीन साल एक्स्ट्रा हैं तो कितने साल बाद पुनः कैलेंडर लागू होगा? ग्यारह साल बाद। तो 2015 में हम ग्यारह जोड़ देंगे, कितना आ जाएगा? 2026। मतलब 2026 में ये लागू होगा। 2015 की तरह कौन सा कैलेंडर होगा? 2026 का। ठीक है, एक और क्वेश्चन ले लेते हैं, जैसे 2001 का कैलेंडर पुनः कब लागू होगा? तो 2000 के पहले कौन सा लीप ईयर पड़ता है? 2000। तो मतलब एक साल ज़्यादा लीप ईयर से। अगर लीप ईयर से एक साल ज़्यादा है तो कितना ऐड करना है? छः। तो 2001 में हम कितना ऐड कर देंगे? छः। कितना हो जाएगा ये? 2007। मतलब 2001 की तरह कौन सा कैलेंडर होगा? 2007 का कैलेंडर होगा। ये रिपीट कैलेंडर का पूछ लेता है क्वेश्चन कि 2001 का कैलेंडर पुनः कब लागू होगा, उसी टाइप का। तो अगर लीप ईयर से एक साल ज़्यादा है तो छः ऐड करना है, अगर लीप ईयर से दो या तीन साल ज़्यादा है तो ग्यारह ऐड करना है, अगर लीप ईयर है तो अट्ठाईस ऐड करना है। ठीक है, ठीक है, ये कैलेंडर के सारे क्वेश्चन हो गए हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए।